दोस्तों कैसे आप सभी आशा करता हूँ सब बढ़िया होंगे दोस्तों हाँ जब बात करने वाले हीरो इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में जी हाँ दोस्तों ये सबसे जादा इलेक्ट्रिक वेहिकल बेचने वाली कमपनी हो चुकी है इन सब्टेमबर टॉन्टी टॉन्टी वन इसके बेपरित कमपनी के जो मालिक है उन्हों के तरब से भी एक बहुत बड़ा अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे साथ इसाथ इन गाडियों के इतनी डिमांड क्यू है Hero Electric की डिमांड इतनी क्यू है उसके बारे में बात करेंगे आगे वीडियो में वीडियो का अंतक जोरूर देखना चैनल अपने होतु सब्सक्राइब करके बाल का इकन दबा देना चले वीडियो को स्टार्ट करते, वेल दोस्तों अगर Hero Electric स्कूटर की बात करें, और बोले तो इसके अलावा भी दूसरी कमपनी की बात करें, तो सारी कमपनीयां अच्छी परफॉर्म कर रही है, सेल्स के मामले में, लेकिन Hero Electric थोड़ा अलग ही जाके, अलग ही इनका सेल की बात करो तो 6,500 ये लोंग गाड़ी बेच चुके है, उसमें से जो सबसे जादा बिखने वाली जो गाड़िया वो पाज गाड़िया है, इस फ्लैश, ओप्टिमा, फोटोन, एन वाइक्स, एन डैश, ये टोटल पाज गाड़िया है, जो सबसे जादा बिखी है, इन वैसे भी हीरो इलेक्टिक गाड़ियों की जितने भी स्कूटर्स थी, वो पहले से रेट कम थे और उसके बाद ये सारे रेट कम होने के कारण इस गाड़ी की डिमांड और भी बढ़ गई है, और इसमें और जादा हेल्प करने के लिए आ चुका है पेट्रोल प्राइस, प बहुत सारे लोग शिफ्ट कर चुके है इलेक्टिक वहिकल में, जो सबसे पहले जो मन में आता है अगर कोई नया आदमी है, अगर कोई नया परसन है, गाड़ी खरिंदे जाता है तो भाई, हीरो इलेक्टिक का नाम ज़रूर दिमाग में आता है, और यहाँ पे ही सबसे ब अलग ही एंटिटी है, यह हीरो मोटो कॉप से कोई लेना देना नहीं है, दोनों के सीओ अलग है, दोनों का प्रोसेस अलग है, सब कुछ अलग है, किसी को किसी से लेना देना नहीं, ना इसका शेर वो होल्ड करते है, अलग अलग है, अगर यह सोच के अगर आप जा रहे हो तो आप गलत कर रहे हो और काफी लोग इसी कारण से Hero की गाड़ी पर्चिस कर रहे है क्योंकि उनको लगता है कि ये वही कमपनी है जो कि Hero Motocop की Passion, Splendor जैसी गाड़ी बनाती है तो इस कारण से भी लोग इस गाड़ी को जादा खरीद रहे है क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है लोगोंने सोचा Hero की गाड़ीया तो वैसी भी अच्छी होती क्योंना इलेक्टर गाड़ीया भी अच्छी ही होगी इस कारण से इसके डिमांड जादा बढ़ गई है साथी साथ बात कुरू इस कमपनी के प्रोडक्शन की तो जहां पहले कमपनी एक लाग प्रोडक्शन कर रही थी कमपनी की सीओ के तरफ से अपडेट आया है कि अब वो पाच लाग काड़ी बनाएंगे इन येर जिससे इनकी सेल्स रेट और जादा बड़े और साथ ही साथ इन्होंने डीलर्शिप पे भी एक कमेट किया है कि 339 डीलर्शिप थे एक्रोस 162 सिटीज में अब उसको भी बढ़ाने बाले है बहुत जल्दी बढ़ाने वाले है इसके अलावा भी कमपनी ने एक और चीज का वादा किया है कि इनकी जो प्रीमियम कॉलिटी की जो बाइक है जिसका नाम है AE47 Hero Electric की जिसको शोकेस किया गया था ओर्टक स्पो में अब वो गाड़ी भी बहुत जल्द लाँच करने वाले हैं तो इनके पास N number of गाड़ियों की लिस्ट होने वाली है अब अगर बात करें इन गाड़ियों को पर्चेस करने के उपाए वेल दोस्त मैं आपको एक चीज बोनना चाओंगा अगर आप इस गाड़ियों को पर्चेस कर रहे हैं तो पहले देख लेना आप इसके बिल्ड कॉलिटी से सेटिसफाइड है या नहीं है क्योंकि as per my knowledge काफी लोग जिन्होंने हीरो इलेक्टिक की गाड़ी पर्चेस की है उनको बिल्ड कॉलिटी में दिक्कत हुई है साथी साथ स्पेर पार्ट में भी दिक्कत हुई है तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखना यह मेरे तरब से conclusion में आड़ किया है गाड़ी, sales अच्छी हो रही है, sales rate भी अच्छी है news में भी सबसे ज़्याद आपको यह देखने हो में लेगा कि hero electric गाड़ी अब भिक रही है, बहुत demanding है लोग purchase कर रहे है, इतने ज़्यादा sales हो गए है दूसरे गाड़ी comparison में कोई competition में नहीं है Ola आने में टाइम है, simple one को आने में टाइम है Ether को आई है, लेकिन Ether को लोग purchase नहीं कर रहे है क्योंको price ज़्यादा हाई है इसलिए लोग budget में ढूणते तो ऐसी company यह मिलती है और साथ में hero जैसा नाम हो, तो लोग तो आग बंद करके purchase करते है लेकिन I hope मैंना आपको सारा clear कर दिया है थोड़ा सुच समझ के इन गाड़ों को purchase करना हाँ, अच्छी बात है इसके sales rate बढ़ रहे है आशा करता आपको यह informative वीडियो अच्छा लगा अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना रहे है तो subscribe करना और प्लीज शेयर करना बिलते अगली वीडियो में जैहेंद